नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं अडानी ग्रुप के ऊपर या Hindenburg रिपोर्ट के ऊपर ऑनरेबल Supreme court में जो पिटीशन आई, दो पिटीशन आई और उन दोनों पिटीशनों को कल भी मैंने कहा था कि Supreme court आखिर उसमें सुनेगा क्या, आज वही हुआ भी। लेकिन Supreme court बड़ा कंसर्न था। मैंने कहा था कि इसके लिए सेबी हमारे यहाँ ऑथोराइज्ड बॉडी है, हमारे यहाँ ईडी भी है, हमारे यहाँ तमाम तरह के इनकम टैक्स डिपार्टमेंट या आरओसी बैठे हुए हैं, कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल बैठा हुआ है, जिनमें इस तरह की पिटीशनें जा सकती हैं। अगर उसमें क्राइम कुछ दिखता है तो इकोनॉमिक क्राइम हमारे पास विंग भी है, वो भी कर सकती है। साइबर को लेकर कुछ हुआ है तो साइबर सिक्योरिटी सेल भी है, या साइबर क्राइम को लेकर भी हमारे पास अलग से सेलें हैं। लेकिन मेरा मानना था कि एक रिपोर्ट जो यूएस में छपी और उस वो उसका जुरिडिक्शन भारत नहीं लगता, लेकिन वो रिपोर्ट कुछ लोग भारत ले आए। स्टॉक एक्सचेंज से जुड़े हुए इन्वेस्टर्स को सबको सूचना रहती है, वो रिपोर्ट बड़ी तेज़ी से वायरल हो गई और वायरल होने के बाद लोगों ने पैसा निकालना शुरू किया। Supreme court का खुद का मानना है कि भाई 10 लाख करोड़ रुपया, <clears throat> मतलब कोई कोई उसकी सीमा नहीं है, 10 लाख करोड़। अब इतना बड़ा मार्केट क्रैश होना अपने आप में ये बहुत बड़ी विश्व की खबर थी और पूरे विश्व के मार्केट पर इसका असर पड़ा। अब इस समय भारत का स्टॉक एक्सचेंज विश्व के बड़े स्टॉक एक्सचेंजों में माना जाता है। भारत जिस तरह से ग्रोथ कर रहा है, भारत की जीडीपी जिस तरह से बढ़ रही है, भारत में इन्वेस्टर्स की कमी नहीं आ रही है, भारतीय कंपनियां बड़ी तेज़ी से बढ़ रही हैं। भारतीय कंपनियों में फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स और तमाम तरह के इन्वेस्टर इन्वेस्ट कर रहे हैं। हमने विश्व के लिए मार्केट खोली हुई है। Supreme court में जो पिटीशन गई, उस पिटीशन में Supreme court के तीन जजों की बेंच ने खुद कहा, ये बात उन्होंने कही कि आप हमें ये बताइए कि हम कैसे इसको रोकें। लेकिन भारत में जो पैसा भारतीय इन्वेस्टर्स का है, चूँकि भारत सरकार ने कानूनों में बहुत सारे संशोधन किए हैं, आम आदमी आसानी से इन्वेस्ट करने लगा है, इसलिए मिडिल क्लास का पैसा बहुत बड़े स्तर पर यहाँ लगने लगा है। मिडिल क्लास के पैसे को कैसे डूबने दिया जाए, ये दस दस लाख करोड़ रुपए की एक साथ डूबना, इसका मतलब ये हो गया कि लाखों करोड़ों इन्वेस्टर जो भारत के हैं, जो मिडिल क्लास के हैं, उनका पैसा उसमें डूबना। भारतीय जो इस जो लोन देने वाली कंपनियां हैं या बैंकें हैं, उनमें जो इन्वेस्टमेंट होता है वो हमारा आपका होता है, वो इन्वेस्टमेंट वहाँ लोन पर जाना, ये बहुत बड़ी त्रासदी की तरह भारत में आ सकता है। साथ में उन्होंने कहा भाई इंटरनेशनली मार्केट हमारा खुला हुआ है, यहाँ से बाहर पैसा चला जाता है, बाहर से यहाँ आसानी से पैसा चला आता है, इसलिए हम रोक कैसे सकते हैं। दूसरा, Hindenburg के मामले में उन्होंने कहा कि Hinden burge जो है वो यूएस की कंपनी है जहां मेरा ज्यूरिडिक्शन नहीं लगता, हम वहां नहीं कर सकते, हम उसका बिगाड़ क्या सकते हैं, हम उसका कर क्या सकते हैं, क्योंकि विदेशी कंपनी है, पब्लिश भारत में होती तो एक बार कहते कि भाई इसको कर दो, लेकिन उसकी रिपोर्ट भी यूएस में ही पब्लिश हुई तो हम उसमें क्या कर सकते हैं। ऐसी बहुत सारी चीज़ें। अब इसमें एक वकील साहब एम एल शर्मा साहब जो पिटीशन लाए थे, एम एल शर्मा का कहना ये था कि इसमें आप एक्शन तो लीजिए ही लीजिए, इसके अलावा Hinden burge को पनिश करिए और साथ में Hinden burge का जो ओनर है उस ओनर के खिलाफ कार्रवाई करिए, एम एल शर्मा साहब जो कह रहे हैं। और शॉर्ट सेलिंग जो उनका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है एम एल शर्मा का, उनका कहना है कि भारत में शॉर्ट सेलिंग बैन कर दीजिए और इसको इस, इसको ऑफेंस घोषित कर दीजिए, फ्रॉड कर घोषित कर दीजिए। शॉर्ट सेलिंग क्या होती है? ये जो कंपनी है ना इसकी, ये Hinden burge, Hinden burge की कंपनी का जो ओनर है, जो फाउंडर है नाथन एंडरसन, ये एंडरसन Hinden burge का जो कहते हैं हिंडर शॉर्ट सेलिंग Hinden burge, ये शॉर्ट सेलिंग पर काम करते हैं। अब शॉर्ट सेलिंग क्या है? शॉर्ट सेलिंग ये जो खेलते हैं ना हमारे यहाँ, खेलते हैं मतलब मार्केट खेलते हैं, आपने देखा होगा बहुत बड़ी संख्या में बहुत बड़ी आबादी खेलती है। और क्या खेलती है? खेलती है शॉर्ट सेलिंग। शॉर्ट सेलिंग उसको कहते हैं जो कि तुरंत मार्केट उठने पर खरीदता है, मार्केट उठने पर बेचता है, मार्केट डाउन होने पर खरीदता है, और वो कोई दूसरा व्यापार करता ही नहीं है। एक बड़ी मार्केट, बड़ी संख्या भारत में ऐसी है जो सिर्फ शेयर मार्केट में पैसा लगाती है और निकालती है, वो उसके एक्सपर्ट होते हैं और अंदाजा, यानी कि ये तो गेम की तरह है कि अंदाजा लगाया कि भाई मार्केट उठ सकती है तो उन्होंने आ, खरीद लिया, उनका मार्केट गिर सकती है उससे पहले बेच दिया। तो ये एक्सपर्ट जो खरीद फरोख्त करते हैं, एम एल शर्मा साहब का कहना है कि जो एक्सपर्ट खरीद फरोख्त करते हैं, शॉर्ट सेलिंग को लेकर नाथन एंडरसन की रिपोर्ट शॉर्ट सेलिंग पर आ गई, जिसकी वजह से आम इन्वेस्टर जो भारत का जेन्युइन इन्वेस्टर है, जिसको दुनिया की ये शेयर मार्केट की भाषा नहीं समझ आती, वो तो एक कंपनी में अपना पैसा लगाता है और कहता है कि कंपनी में पैसा लगाइए और कंपनी को ग्रो करवाइए। लेकिन जब हम शॉर्ट सेलिंग करते हैं, ओपन मार्केट में शेयर्स बेचते हैं, कोई भी खरीद सकता है, कोई बेच सकता है, इस शॉर्ट सेलिंग में आम आदमी, जो आम आदमी का पैसा लगा हुआ है वो कहीं ना कहीं फंस जाता है और वो बड़ी बुरी सिचुएशन में पहुंच जाता है। और फिर ये जो आर्टिफिशियल क्रैशिंग होती है इसमें उसका नुकसान होता है, इनोसेंट इन्वेस्टर मर जाता है। बात उनकी बिल्कुल सही है। उनका कहना था कि आप केवल वो अलाउ करिए कि आपने कंपनी को पैसा दे दिया, कंपनी उस पर इन्वेस्टमेंट करेगी, इन्वेस्टमेंट करने के बाद कंपनी जो प्रॉफिट पैदा करेगी वो प्रॉफिट को आपको डिस्ट्रीब्यूट करेगी, यानी कि वो आपको <clears throat> डिविडेंड के रूप में देगी, हर साल तय करेगी कि भाई आपने इतना पैसा लगाया, कंपनी ने 20% ग्रोथ करी तो आपके पैसे ने भी 20% ग्रोथ करी और 20% आपको ये हमने दे दिया।
वो वो तय करेगी, बीस परसेंट दे दिया, उसमें से दस पर, बीस परसेंट गेन किया, दस परसेंट दे दिया, दस परसेंट कंपनी में ग्रो करेंगे और उसके आधार पर कंपनी की जितनी वैल्यू बढ़ेगी तो शेयर की भी वैल्यू बढ़ेगी। अगर कंपनी आज दो लाख करोड़ की है, कल पाँच लाख करोड़ की हो जाएगी, तो मेरा शेयर आज जो हमने हज़ार रुपये का खरीदा है वो ढाई गुना बढ़ जाएगा, यानी कि वो ढाई हज़ार रुपये का हो जाएगा, तो अगले साल आपका ढाई हज़ार का शेयर हो जाएगा। लेकिन शॉर्ट सेलिंग बंद करवा दीजिए, ये इनका कहना था। दूसरी पिटीशन जो तिवारी की तरफ से फाइल थी, वो पिटीशन ये कह रही थी कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट को, हिंडनबर्ग पर इन्वेस्टिगेशन बिठाया जाए और इन्वेस्टिगेशन बिठाकर ये पता किया जाए कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में कितनी सच्चाई है। तो एक पिटीशन ये थी कि हिंडनबर्ग के का फाउंडर एंडरसन को जेल भेजो, क्योंकि बहुत सारे देशों में हिंडनबर्ग को बैन कर रखा है, यहां तक कि वो न्यूयॉर्क का है, न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज ने ही उसको बैन कर रखे, करके रखा है। और दूसरी पिटीशन ये है कि साहब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट को ओपन कर दीजिए और हिंडनबर्ग, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट पर इन्वेस्टिगेशन बिठा लीजिए। Supreme court कह रहा है कि भाई हम इसमें कर ही क्या सकते हैं, इसके लिए सेबी है। तो सॉलिसिटर जनरल वहां प्रेजेंट थे, उन्होंने कहा कि साहब सेबी इस पर इन्वेस्टिगेशन कर रही है, आरबीआई इस पर ऑब्जर्वेशन रखे हुए है और इस पर अब काम चल रहा है, हमको जैसे ही कोई उपाय मिलेगा हम निश्चित रूप से आपको अच्छी खबर देंगे, ऐसा उन्होंने Supreme court से कह दिया। लेकिन Supreme court ये कह रहा है कि हम मानते हैं कि हम इसमें कुछ नहीं कर सकते, हम ये भी मानते हैं कि इसमें मेरा रोल नहीं, हम ये भी मानते हैं कि सेबी इसकी ऑथराइज्ड बॉडी है, सेबी इस पर करेगी, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस इस पर एक्सपर्ट्स बिठाए। तो इनका कहना ये था कि आप एक्सपर्ट्स बिठाइए, जिसमें एक्सपर्ट कमेटी बिठाइए, जिसमें फाइनेंस, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के कुछ लोग हों, वो फ्रेमवर्क बनाएं, जिसमें सेबी से कुछ लोग हों, जिसमें आरबीआई से कुछ लोग हों। अच्छा, मॉनिटरिंग ठीक रहे इसके लिए कुछ रिटायर्ड जजेस भी उसमें डाल दिए जाए ताकि गाइडेंस ठीक रहे, उसमें बायसनेस ना हो। तो इसके लिए आप एक कमेटी बनाएं, मेरा बेस्ट सजेशन है कि इसमें कमेटी बनाई जाए और कमेटी बनाकर इसको ढूंढा जाए कि आखिर करें क्या। दूसरा, Supreme court ने सॉलिसिटर जनरल से, भारत सरकार से कहा कि आप ऐसे फ्रेमवर्क बनाइए कि ये इस तरह की रिपोर्टों के आधार पर ये मार्केट पर फर्क ना पड़े, आम आदमी को कैसे सुरक्षित किया जाए, आम आदमी को कैसे संरक्षित किया जाए, इसके लिए कुछ सोचिए। बारंबार यहां तक कि Supreme court के चीफ जस्टिस, उनके दो जो कंपेनियन जजेस थे, वो उठकर पांच मिनट अलग से बात करने गए और बात करने के बाद जब वो बैठे तो उन्होंने कहा कि हमारे एक कंपेनियन जज की राय ये है कि इस पर एक्सपर्ट कमेटी बिठाई जाए। दूसरे जजेस से उन्होंने जो बात की होगी, जो भी किया, इसके बाद चीफ जस्टिस ने कहा कि हम एक काम करते हैं कि सोमवार को फिर से बैठिए, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से इंस्ट्रक्शंस लीजिए, यानी कि सॉलिसिटर जनरल से कहा कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से इंस्ट्रक्शंस लीजिए कि हम और अच्छा क्या कर सकते हैं, सरकार इस पर कुछ स्टेप ले ताकि इस तरह की घटनाएं जो दस-दस लाख करोड़ रुपया एक साथ डूब जाए या, या कम हो जाए, मार्केट गिर जाए, आम आदमी जिसमें आत्महत्या करने के लिए मजबूर हो जाता है कभी-कभी, ऐसा ना हो, इसके लिए सरकार इस पर कुछ करे। बात Supreme court की बिल्कुल ठीक थी। मैंने कल ही कहा था कि Supreme court तो ऑनरेबल Supreme court है, उसके पास पावर है, लेकिन आखिर उनका रोल क्या है, ये बात Supreme court ने भी स्वयं स्वीकार करी कि हम करें क्या इसमें, लेकिन फिर भी इस पर एक फ्रेमवर्क होना चाहिए, इस पर कुछ काम होना चाहिए। बाद में उन्होंने ये भी कहा कि भाई भारत की मार्केट बढ़ रही है, भारत के लोग बढ़ रहे हैं, इसलिए अब आम आदमी इसमें पैसा भी लगा रहा है और मार्केट बढ़ ही रही है, ग्लोबली भी हम बढ़ रहे हैं, हम इसमें पैसा <clears throat> विदेशों से भी आ रहा है। तो एक बात तो निश्चित है कि Supreme court के इन कमेंटों से ये बात जाहिर हो गई कि मोदी सरकार के बैठने के बाद हम इंटरनेशनली बढ़े हैं, हम फिनेंशियली बढ़े हैं, हमारा दायरा बढ़ा है, हमारे आम आदमी की आमदनी बढ़ी है, आम आदमी के इन्वेस्टमेंट की क्षमताएं बढ़ी हैं। अब जब सब कुछ बढ़ेगा तो इस तरह की समस्याएं आएंगी। सॉलिसिटर जनरल ने कहा हम नाइन्टीज़ के दशक में नहीं हैं, नब्बे के दशक में क्या होता था कि हमारे ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता था किसी की भी रिपोर्ट का, लेकिन आज हम ग्लोबल मार्केट हैं, आज हम विश्व में खेल रहे हैं, आज हम फिनेंशियली विश्व की पांच बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में से एक हैं, आज हम विश्व के बड़े जो इन्वेस्टर्स हैं उन इन्वेस्टर्स को भारत में ला चुके हैं, भारत बड़ी तेज़ी से ग्रो कर रहा है, इसलिए इन पर फ़र्क तो पड़ता है। हालांकि अडानी ग्रुप की एक रिपोर्ट जो कि न्यूयॉर्क टाइम, वो फाइनेंशियल टाइम्स में छपी और कुछ न्यूज़पेपर्स भी, कुछ न्यूज़पेपर यूके के भी बोल रहे हैं, जिसमें ये कहा गया है कि अडानी ग्रुप ने न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज के कुछ बड़े वकीलों को, वहाँ की लॉ फर्म को हायर किया है और हायर करके उससे वो मदद चाहते हैं, उससे मदद मतलब वो इसको कैसे काउंटर किया जाए। मैं, ये आयुर्वेद का एक सिद्धांत है, मुझे लगता है ये वही सिद्धांत है कि जहाँ पर जिस प्रकार का रोग पैदा होता है उसी प्रकार की औषधि उसी भूमि पर पैदा होती है। ये जो आ, मिस्टर हैं एंडरसन, ये चूंकि न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज के स्पेशलिस्ट हैं और न्यूयॉर्क स्टिक स्टॉक एक्सचेंज ने ही इन पर बैन भी लगा रखा है, इनके खिलाफ मुकदमे भी हो चुके हैं, दो बार ये जेल भी जा चुके हैं, इसलिए वहाँ पर जो लॉ फर्म उस मार्केट में काम कर रही हो वही Hinden burge के खिलाफ क्या एक्शन हो सकता है, कैसे एक्शन हो सकता है और कब एक्शन हो सकता है और हम कर क्या सकते हैं, वो लोग ज़्यादा अच्छा जानते हैं, क्योंकि उनको Hinden burge की पूरी केस हिस्ट्री से लेकर उसके प्रमोटर, उसके फाउंडर एंडरसन तक की पूरी की पूरी तस्वीर उनके सामने क्लियर होगी। इसलिए अडानी ग्रुप के लिए ये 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 न्यूज़ बता रही है कि उन्होंने लॉ फर्म में वहाँ की हायर किए हैं, क्योंकि ये पैसा जो डूबा है, ये डूबा केवल भारत के लोगों का नहीं होगा, ये तो विश्व में जो इन्वेस्टर्स उनकी कंपनियों में इन्वेस्ट कर रहे होंगे उनका सबका डूबा। क्योंकि एक कंपनी डाउन हुई तो मार्केट पूरा क्रैश किया, हालांकि वो रिकवर हो गया नो डाउट, इस वो अलग बात है कि वो रिकवरी कर रहे हैं, अडानी भी रिकवरी कर रहे हैं, मार्केट भी रिकवरी कर रहा है, Hinden burge साइड में चला गया, लेकिन ऐसी घटना दोबारा ना हो, ऐसा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का कहना था कि ये घटनाएं दोबारा ना हो, इसके लिए हमको बड़े स्ट्रांग फ्रेमवर्क बनाने की आवश्यकता है। इसकी एक एक्सपर्ट कमेटी बनाइए, वो एक्सपर्ट कमेटी इस पर काम करे और वो निर्धारित करे कि आखिर ये सब रोका कैसे जाएगा। क्या शॉर्ट सेलिंग रोकी जा सकती है, क्या शॉर्ट सेलिंग रोकी जानी चाहिए? ये मार्केट में जो पैसा लगाने वाले लोग हैं जिनके पास कोई काम नहीं, सिर्फ पैसा लगाना और निकालना, ये उनका व्यापार है, इन लोगों पर कोई लगाम लगाई जा सकती है ताकि आम इन्वेस्टर का पैसा सुरक्षित रहे। यहाँ पर यह है कि जो कंपनी तो अपना शेयर बेच चुकी है, कंपनी जो अपना शेयर बेच चुकी है उस पर बहुत प्रभाव तब तक नहीं पड़ता जब तक वो एफपीओ नया नहीं लेकर आती, यानी कि वो कोई नया वो प्रोडक्ट नहीं लेकर आती। हाँ तो हाँ तो उसका शेयर बिक जाएगा अगर उसको आवश्यकता पड़ेगी, इतना उसका लाभ हानि फ्यूचर में होने वाला है। तो एफपीओ कंपनी कभी भी निकालती है जब उसके स्टॉक अच्छे चल रहे होते हैं, मार्केट पकड़ी होती है, अन्यथा जो बाकी की धड़ाम धड़ूम हो रही है वो सारी की सारी जनता की होती है। जो छोटा इन्वेस्टर है सबसे ज़्यादा नुकसान उसको होता है, इसीलिए वो म्यूचुअल फंड के माध्यम से पैसा लगाता है। क्यों? क्योंकि म्यूचुअल फंड में एक एक्सपर्ट बैठा होता है, वो एक्सपर्ट मेरे पैसे को इस्तेमाल करता है और मेरे पैसे को बचा कर रखता है। इसलिए म्यूचुअल फंड, सरकार भी कहती है कि म्यूचुअल फंड के माध्यम से आओ, चूँकि फाइनेंशियल एक्सपर्ट बैठा होता है। लेकिन मेरा मानना यह है कि देश इतनी तेज़ी से तरक्की कर रहा है, बड़ी तेज़ी से हम ये सब कर रहे हैं, तो क्यों हमें फाइनल एक्सपर्ट की भी ज़रूरत पड़े? ये प्रश्न है, मूल प्रश्न है। इसलिए मुझे लगता है कि इन परिस्थितियों में भारत को कुछ नए फ्रेमवर्क्स बनाने होंगे। अगर विश्व में नहीं है ऐसे कोई फ्रेमवर्क तो भी ये हमारी जिम्मेवारी बनती है कि चूंकि हम अग्रणी भूमिका में हैं तो कुछ हम ऐसा नया करें। और मोदी है तो मुमकिन है, ये भी बिल्कुल तय बात है, केवल उनको आइडियाज़ की ज़रूरत पड़ती है। आप लोगों को अगर कोई आइडिया है तो नीचे लिखिए, हम सरकार को फॉरवर्ड करने की कोशिश करेंगे, उनको मेल करने की कोशिश करेंगे, या फिर मैं अपने इन इन उद्बोधनों में कहीं ले लूँगा, विषय ले लूँगा, उसमें से काट कर आप उनको टैग कर दीजिएगा और एक्सपर्ट्स, कई एक एक्सपर्ट्स पे लिखेंगे तो फिर मुझे लगता है कि अच्छी जानकारी हम लोग कर पाएंगे। और सरकार को देश के जो ग्रोइंग प्लान है, देश की जो बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था है, उस अर्थव्यवस्था में आद आम आदमी के पैसे को कैसे सेव करना है, ये भी हम सोच पाएंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।